औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। कैसे मेरे व्यूअर्स सब ठीक हैं? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, टिप टॉप मज़े में होंगी। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक बालों की रेमेडी। रेमेडी भी इतनी आसान है कि आप इसको आराम से एक दफ़ा बना के पूरा महीना इसको यूज़ कर सकते हैं और सिर्फ और सिर्फ इसकी अमाउंट भी बहुत ज़्यादा कम है। और अब इसको इन तमाम चीज़ों को आपने अपने घरेलू शैम्पू के अंदर ऐड करना है और अपने इसको वाशरूम में उस शैम्पू को रख लेना है और उसके जब आपने शावर लेना है तो आपने उस शैम्पू के साथ अपने बालों को वॉश करना है। इससे क्या होगा कि आपके बाल बहुत ज़्यादा थिक हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाएंगे, बाल बहुत ज़्यादा शाइनी हो जाएंगे, बाल डबल वॉल्यूम हो जाएगा बालों का। इस रेमेडी को सारे बच्चे, बूढ़े और आपके हस्बैंड, आपके मियाँ, आपके फादर, बच्चे, हर कोई, आप खुद, आपकी अम्मियाँ, हर कोई इस रेमेडी को यूज़ कर सकता है। बहुत आसान रेमेडी है, बहुत आसानी से बनने वाली रेमेडी है। इसकी जो कॉस्ट अगर आप बाजारी हिसाब से लगाएं तो छः हज़ार का ये शैम्पू हमें बाज़ार से मिलता है, gingershampoo. जी हाँ, किसी भी अच्छी कंपनी का अगर आप शैम्पू लें, gingershampoo छः से सात हज़ार के रेंज में वो शैम्पू मिलता है। और सोचें कि कितना ज़्यादा महंगा है जो हम अफोर्ड नहीं कर सकते, जो हम, मेरी कई बहनें या मैं भी बहुत इतना महंगा शैम्पू अफोर्ड नहीं कर सकते। तो उसके लिए क्या है कि मैं आज आपको बताऊंगी उसी वही सारी प्रॉपर्टीज़ के साथ इस शैम्पू को मैं घर में बनाना सिखाऊंगी आपको। बहुत आसान रेमेडी है, झटपट बनने वाली रेमेडी है और जिसको बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है, उसको लगाना भी बहुत ज़्यादा आसान है।
आज का शैम्पू बनाने के लिए जो जो हमें चीज़ें दरकार हैं वो बहुत आसान है, घर में मौजूद हैं। सबसे पहले हमें चाहिए कोई भी घरेलू शैम्पू। मेरे पास हेड एंड शोल्डर, मैं हेड एंड शोल्डर यूज़ करती हूँ तो मैंने ये ले लिया है। आपके पास जो भी है, लॉरियल का है, लाइफ बॉय है, कोई भी शैम्पू है वो चल जाएगा। आपने वो घरेलू कोई भी शैम्पू ले लेना जो भी आप यूज़ करती हैं। उसके बाद जो अगली चीज़ आपको इसमें चाहिए वो है अदरक। अदरक को आपने बारीक कुंडी में कूट लेना है, उसको ग्राइंड नहीं करना, उसको पीसना नहीं है, आपने उसको कूटना है। उसको अच्छे तरीके से आपने कूटने के बाद उसकी शक्ल कुछ इस तरह से हो जाएगी। जब उसकी ये शक्ल हो जाएगी तो उसके बाद फिर आपका अदरक रेडी है शैम्पू में डालने के लिए। दो चम्मच हमें इसमें चाहिए होगा कूटा हुआ अदरक। उसके बाद जो अगली चीज़ हमें चाहिए वो है sikakai का पानी। अब आप परेशान होंगे sikakai का पानी कैसे बनाना है, तो बहुत आसान है। चार से पाँच टुकड़े आपने ले लेने sikakai के, उसको पानी में आपने अच्छी तरह से पाँच से छः उबाल दे लेने हैं। उसके बाद ये शक्ल आपके पास आ जाएगी, उसको छान लेना है और फिर आपको दो चम्मच चाहिए। अब ढाई सौ एम एल की पैकिंग में आपको दो चम्मच चाहिए sikakai का पानी। अगर आपकी शैम्पू ज़्यादा हो तो आप इसकी मिकदार को बढ़ा लें। फिर अगली चीज़ जो हमें चाहिए वो है ईवियन के कैप्सूल, vitamin E के कैप्सूल। अगर आपके पास vitamin E के ड्रॉप्स है तो आप वो भी डाल सकती हैं, कोई इशू नहीं है, किसी भी कंपनी के चल जाएंगे। मेरे पास ईवियन के थे, मैंने ईवियन के ले लिए हैं। तो vitamin के ई के कैप्सूल चाहिए हमें दो अदद। चलिए जब हम अपना शैम्पू करते हैं बनाना स्टार्ट, ये मैंने कंटेनर से सारा जो शैम्पू है मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। आपने भी बाउल से निकाल लेना ताकि अच्छी तरह से तमाम चीज़ें मिक्स हो जाएँ। इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच sikakai का पानी, वन और ये टू। Sikakai का पानी ऐड करने के बाद हम क्या करेंगे, अब हम आगे दो ही चम्मच इसमें कूटा हुआ अपना अदरक इसमें शामिल करेंगे, वन और ये टू। ठीक है, दो चम्मच क्या हो गया अब कुटा हुआ अदरक। अब हम इसमें क्या करेंगे, अब मैं इसमें डालूंगी vitamin E के दो कैप्सूल। मैंने अभी दिखाए आपको कि, और ये किसी भी मेडिकल स्टोर से बहुत आसानी से मिल जाते हैं, परेशान नहीं होना कि पता नहीं कहाँ से मिलेंगे। दो ही इसके अंदर जाएंगे vitamin E के कैप्सूल, यानी कि दो का रेशो है। दो अगर कैप्सूल हैं तो दो ही इसमें जिंजर के दो चम्मच जिंजर के जाएंगे, दो चम्मच vitamin E capsule जाएंगे, दो चम्मच आप इसमें sikakai का पानी ऐड करेंगे। अभी shampoo हमारा हो चुका है रेडी। इसको अच्छे तरीके से आपने मिक्स कर लेना है। कितनी आसान रेमेडी है, बहुत जल्द बनने वाली रेमेडी है, घरेलू चीज़ों से बनने वाली रेमेडी है। अच्छा जी, shampoo हमारा हो चुका है रेडी। अब आपने क्या करना है, इसको दोबारा से अपने कंटेनर में डाल लेना है और इसके साथ जब भी आपने शावर लेना है तो आपने इसी shampoo को यूज़ करना है। किसी भी एज का जो मतलब कि बंदा है या बंदी है या बच्चे हैं, बच्चे जो भी, हर एज ग्रुप इसको यूज़ कर सकते हैं, इसका कोई नुकसान नहीं है। जब भी आप इसको यूज़ करेंगे तो हो सकता है कि जब आप शावर लें तो आपके बालों में ये वॉश करने के बाद भी ये रह जाए, तो आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। जब आप कंघी करेंगे तो आराम से सारा वो shampoo जो है वो खुद ब खुद जो है वो कंघी के ज़रिए निकल जाएगा। ठीक है, कैसे लगी हमारी आज की वीडियो? उम्मीद करती हूँ बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ताला आपके आपके अहले खाने की हिफाजत फरमाए। अल्लाह हाफिज़।